कभी भी UPSC के कोशन को आप टार्गेट नहीं कर सकते हैं उसका एक सहरहां सा तरीका होता है जैसे एक मच्वारा अपना जाल फिरता है और जाल फिरकर धीरे धीरे उसको कम कड़के विलाता है तो मचलियां फोस्ती है ऐसा मैटर चाहिए जो फिजिकल एकनॉमिक हुमन जग्रफी को लिंक करते हुए इन्वार्मेंटल जग्रफी से जो बच्चों में अंडर्स्टेंडिंग डेवलप करे है जग्रफी को फैट्स को बना रखा है इतना बढ़ियां सब्जेक्ट हो अब प्रतीक है यह लीट कर रहे हैं तो इसमें क्या है वो थोड़े समय के बाद जैसे जैसे एक जाम निकट आने लेगा जैसे खास के एट डेज टेंडेज होते हैं तो बहुत सारे इस्टुएंट्स घवरा करेंगा हम से छोड़ देते हैं और छोड़ती इसलिए कि उनको लगता है किया रहे हमें तो कुछ भी याद नहीं है अब उनको फिली होगी दिमांग में आप दिमांग ब्लैंक है हमें कुछ भी याद नहीं हम क्वालिफाई करी नहीं सकती है जब इस्टुएंट्स को हम छोड़के जाते और दूसरा सेगमेंट जब उनको पढ़ाया जा कभी जब मॉड्यू में आप हमारे घर पाएंगे यह सही है कि मैं ओन दे एवरी थोरा कम सोता हूँ जैसे देखे हमारा करेंट का टीम है इधर देखे जागरफी का टीम है बैठा हुआ नवस्ते दोस्तों मैं हूँ सीवाम दिवाकर और आपके लिए मुखर जी निगर के सबसे ज़्यादा वीडियो बनाएं आप लोगों ने देशवर से बहुत ज़्यादा प्यार दिया आज की वीडियो में हमारे खास मेहमान है मनीक आंसर जिनको आप पूरे देश भर में जानते हैं अगर आप UPSC के तयारी करते हैं और लाखों इस्ट्वेंट ये कहते हैं कि मनीक आंसर भारत के इतियास में एक एतियासिक सिक्षक है हमने कई बार सरके इस्ट्वेंट के इंटर्वू किये या फिर पता भी चलता है 2021 में भी सरके जो चातर रहे उनके 288 नमबर उसके बाद पिछली साल भी हम अभीनाव परकास सर्थ से मिले थे उनके भी लगबग 304 नमबर थे UPSC का रिजल्ट आया 2023 में इसमें भी सर की एक इस्ट्वेंट रही है उनके 308 नमबर रहे हैं सर आपका बहुत बहुत स्वागत है येस थैंक यू सर मैं आप सी यह जानना इसको आप ऐसा क्या कराता है कि है स्ट्री में उनके अधिक से अधिक नमबर आ जाते हैं हर साल हर साल देखिए शिवाम अगर बहुत अनस्लीं अप हमसे पूछेंगे तो हम सारे बच्चों को कराते हैं और हम इसना टाइम देकर और जितना सिस्टिमेटिक तडीक से कराते ह हैं sources का knowledge देते हैं फिर उसके बाद उसको changes की pre understanding देते हैं और शायद ही कोई ऐसा question question bank में नहीं हुआ जो मैं class में dictate करके उनलों को लिखना नहीं सिखाता हूं और बहुत सारे students ऐसा कहते हैं कि मैंने आप से ही general studies में भी लिखना सिखा लेकिन उसमें कुछ है जो निकल जाते हैं मैंने क्या कहा subject बहुत महान वो होता है जिसको ज्यादा दिगज students में जाते हैं तो उसमें क्या होता है कुछ students जो हमारे साथ reciprocate कर पाते हैं मतलब हमारी तरह भी मिहनत कर पाते हैं उनमें भी जुनून होता है इसे आपने भी एक सवाल किया कि आप इलिए 30 से पढ़ा रहे हैं कई लोगों का सवाल होता है कि ठकते नहीं हैं कई लोगों का सवाल होता है कि वह आप कैसी तो actually मैं जुनून से पढ़ाता हूं क्योंकि वो सिर्फ हम अगर professionally अगर हम पढ़ाते हैं जैसे मैंने बच्चों का हिस्ट्री पढ़ाने का तरीका बागी लोगों से अलग कैसे हैं तो आपको बता देंगे हम उनको changes का knowledge देते हैं हिस्ट्री के बारे बहुत बढ़ा मिथक है जैसे अभी ओरन में हूं तो कि हमारे कुछ seniors ने कहा कि हिस्ट्री बहुत सारा फैट्स होता है हम ने कहा कि देखो ऐसा है कि ओर आरे में मतलब ओल राजन नगर में मुझे लगता है कि अभी तक हिस्ट्री ढंग से नहीं पढ़ाएगा हम मुकरजी नगर में थे अब और आरे में आ चुके हैं अब और न को बच्चों को हम बताएं कि हिस्ट्री फैट्स नहीं है हिस्ट्री मदर ऑफ और से इतना इंट्रेस्टिंग है कि विल इंज्वाइद सब्जेक्ट तो हम उनको इंज्वाइब करना सब्जेट का सिखाते हैं हम उनको बेस से बेस्ट बुक हम सारे बुक्स पढ़ने का पेन में मोल लेता हूं और उनको सीधा में नॉलेज ट्रांस में लेकिन अगला सल क्या होता है इसके हम भी गारंटी नहीं दे सकते हैं मैं आप से यह भी दाना चाहूं जैसे मैं ग्राउंड पर बहुत सारे से मिलता रहता हूं बाचीत करता हूं आपकी हिस्ट्री ऑफशनल की तो बहुत ज़दा डिमांड होती है आप से हमने ORN में ही नहीं हमने मुखरी नगर में भी शुरुआत कि है और इतनी लेट शुरुआत हमने क्यों कि इसकी वज़ें बताता हूं कि पहले में GS में हाथ नहीं डालना चाहता था यह बहुत डिफिकल्ट और चैलेंजिंग काम था क्योंकि अब तक तो हिस्ट्री में खु किसी को जोर नहीं पाऊँगा अगर मैं हलाकि मेरा मोटो है मैं आपको बताओं कि लास सास तक परहाना तो शायद मुझे छुटे ही ना लेकिन हम किसी को जोर नहीं पाएं लिए जेस्ट्रीज में क्या है कि ग्रूप आफ टीचर को मैनेज करना है तो बहुत दिनों तक मेर लोग ऑफ्सनल हमारा दैस्टेडी है और जीएस के लिए हम ठीक है कोई ने कोई रूपे मार्केट को में कॉंटिबूट करते हैं तो एक एक इस्टीट से फिर एक इस्टीट से मेरा एस्टीएशन रहा अब वहां होता क्या था कि मैं जिन जब हिस्टी का पार्ट में पढ़ा जाता तो मेरा था कि मैं बहुत इंटीग्रेट इट परा था एक टॉपिक से दूसरा टॉपिक दूसरे से टॉपिक तीसरा टॉपिक जोर कर और आपने मेरा मोटर सुना होगा भी अ थिंकिंग क्रिएशन हां सर यह मैं जैसे मुखर जी नेगर देखता हूं या ओल नहीं कर सकते हैं उसका एक सहरां सा तरीका होता है जैसे एक मच्वारा अपना जाल फेकता है और जाल फेकर धीरे धीरे उसको कम कड़के वे लाता है तो मचलियां फोस्ती है उसी प्रकार से बच्चों को एक वाइडर पर्विव देना पड़ता है और वहां से फिर पर बाचित नहीं हो रही है बिल्कुल जैसे तैसे पढ़ाया जा रहा है तो बहुत दिनों तक असमजन से भी चुकि वह अखर चीज में उनसे एडवाइज लेता हूं तो मैंने उनसे भी बात की अपने बच्चों से भी बात की बहुत समय तक मुझे हमत नहीं परी कि लगी सी ही हुई कि अगर हम परिडाइम सिफ्टिंग जी-एस में कर दिया है इस्टी में तो मैं एक ग्रूप फट्डूट्स को किया जो बच्चे मेरे जॉब कर रहे हैं वह भी याद रखर है जो भी क्लास कर रहे है उख जुन भी याद रखा है लेकिन अगर हमने जी-इ में असाग कर दिया, तो एक हम अपनी लेगेसी छोड़ के जा पाएंगे, अब तक जो शेडिस का मतलब होता है, खोड़ टीचर, कहीं से भी जैसे आप मालेजे क्लास से स्टार्ट करना है, तो अब उस बच्चे का भाग्य है, कि वो जब कहीं इसिचुट जोइन करता है, अगर उस सांस्थान में, चुकि उसकी मजबूरी होती है, अपना सांस्थान चुकि यह प्रोफेस्टनल होते हैं, इस पेडिचर भी काफी बर गया, उनको भी ब्लेम नहीं करता, लेकिन उसके शिकार बच्ची हो जाते हैं, वो मैं आपको बताना चाहता है, जैसे अब साइन्स टेक का टीचर खाली रहा, तो उस बच्चे को साइन्स टेक से ही सुरू होगी, अब एक बच्चा उठके पराता है, तो उसका सारा UPSC पढ़ने का जुनूर ही समाप्त हो जाता है, तो हम उसमें एक नए पैटर्न पर, आपने देखा होगा एक परडाइम सिफ्टिंग का नारा दिया है, एक पहले टॉपिक को दूसरे टॉपिक से जोर कर और एक सेगमेंट को दूसरे सेगमेंट स साथ तेयारी कराने है, टाइम टू टाइम टेस्ट लेना है, तीन स्टेज का हमने इसलिए उसकाज करम को रखा है, बेसिक फांडेशन, एडवांस फांडेशन, एंड सूपर स्टेज, यह तीन हमने चलंद में बाटे हुए हैं, ताकि इस्ट्टिंट का पैरडाइम हूं, मुकरजी नगर, और सेविन टुएट मन से मेरी अडूटी में यह है कि मैं अपने उसी कॉंटेंट टीम के साथ काम करता हूं, और उन सब को एक खास पैटर्न से त्यार करवा रहा हूं, जो मेरा कॉंटेंट हो मार्केट से जम निकल के आएगा, तो मार्केट के पैट क्योंकि मेरा बैच इस्टाट हो रहा है त्वेंटी सिक जून से लेकिन सारे टीचर्स को हम फस्ट जून से जोड़ रहे हैं, और ट्वेंटी टु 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 फाइव डिज हमको अपने टीचर्स के साथ का बिताना है, अभी मैं अपने कॉंटेंट टीम के सही है कि मैं on the average थोरा कम सोता हूँ, जैसे normally मैं 12 o'clock सोता हूँ, 6 वजे सबी रूख जाता हूँ, उसके बाद फिर मेरा दिबाग active हाल मी होता है, तो अब बेट पर जाने पर अचानक से तो निन्द नहीं आ जाती है, तो मैं उसके से 5 सारे 5 सारे 5 सारे 5 गंटे का average मैं निन दोड़ता हूँ, तो उस समय कोई यह नहीं समझ सकता है कि मैं एक age person हूँ, मैं एक young की तरह दोड़ता हूँ, और मैं पसीने से लद्पत होके फिर उससे उतरता हूँ, तो मैं उतना ही यह अपने आपको फिल करता हूँ, जितना कोई young व्यक्ति फिल करता है, हमको आज सब क आगे और भी बेहतर होने जाएगा, क्योंकि आपने देखा एक call work center हमने डाला है, अब तक English medium बालों के साथ क्या होता था, कि मैं उनको online ही help कर पाता था, वजह क्या है कि मैं मुकरी नगर में था, और वहाँ English medium का माहौल नहीं था, तो हम वहाँ English medium का separate batch बैच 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 ब और हम English medium में equally करना चाहते थे, उसमें हमने उस recorded वीडियो से, वह जो मेरा आपने अफिनो जो देखा था आपने इस्वेंट, वह भी online का मेरे इस्वेंट था, यह भी मुझसे online ही help ली थी, इसने, लेकिन अब मैं चो कि आचुका हूँ, और एन में, तो अब हमारा offline का date आच चुका है, offline सुरू होगा, offline के साथ online में हम live भी देंगे, जैसे हिंदी मीटे में देते रहें, और recorded भी देंगे, तो अब कहा है कि और और भी ज्यादा हम उमीद करते हैं कि future में हमारा result आएगा, अब इस बार तो हमारा investment ही हो रहा है, और investment का outcome एक एकाद वर्स के बाद इसका मतलब जनी student को इंतिजार था वो अब खतम होने ही बाला है, ऐसा सोच सकते हैं आप अगर किसी का इंतिजार है, तो किसी को इंतिजार होगा, तो मुझे बड़ी खुशी होगी, कब सकते मेरा इंतिजार तुक कर रहे हैं, सर मेरा बाप से आखरी सवाल ही यह है, जैसे UPSC का प्रिलीम सब नजदीक आने वाला है, जो student इस वार तैयारी कर रहे हैं, आप उनको क्या कहना चाहेंगे, आखरी में किस तरीके से तैयारी करें और क्या-क्या गलतियां ना करें? देखिए, मैं अपनी experience से उनको बताता हूँ कि सबसे पहले चीज़ तो बहुत ज़्यादा information को carry करने की कोशिस ना करें, बहुत सा information नहीं जाता है, उनका confidence लूच करवा देगा, अब कोई नई चीज़ पढ़ने की तो बात रही नहीं, चुकि अब बहुत, मतलब अब यह क फोरा सा पढ़ते हुए evening में किसी समय हलका entertain करें और दिमाग की creativity को बना कर रहें, उनको हम एक message और भी देना चाहेंगे, चुकि दोनों setting उनका paper होगा, और खासकर जो उनका अब जानते हैं कि second paper, second half में उनका see set का paper होगा, तो एक आज़त अगर उनकी है तो उसको छोड़ होते हो दिन में सोना छोड़ दे, day time में they should not go to bed, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि फिर उनको उस समय में एक drudgyness फिर होने लगा, एक नेंज जैसे आनी लगेगी, तो वो उस आदत को छोड़ दे, और दूसरी चीज़ में ये कहना चाहूंगा, कि वो जो पर रहे हैं, उस तो वो कुतरन कोई इंसान चवा नहीं सकता है, that is not practically possible, तो क्या होगा कि वो थोड़े समय के बाद, जैसे जैसे एक जाम निकट आने लेगा, जैसे खास कि 8 days, 10 days होते हैं, तो बहुत सारे students घवरा करें गया हम से छोड़ देते हैं, और छोड़ती इसलिए कि उनको लगता है करें, हमें तो कुछ भी याद नहीं है, अब उनको फिलिंग होगी दिवाग में कि अब दिवाग ब्लैंक है, हमें कुछ भी याद नहीं है, हम क्वालिफाई करी नहीं सकते हैं, यह एक फिलिंग सभी को आती है, यह एक नेसेसरी एविल है, इसको जेलना होगा उनको, और जितना facts उनको याद है, facts से कुछ लिलना देना नहीं है, question understanding पर होती है, अगर आपके understanding clear है, उसी understanding से facts भी निकल जाता है, तो इसलिए हम यही message देंगे, कि be practical, be pragmatic, आपका दिमाग किसी से कमजोर नहीं है, आप अपने mindset को positive पनाए रखें. अगर बहुत सारी स्वेंट का यह सवाल रहता है, जो लाखोई स्वेंट आपको online देखते हैं कि money का अंसर ने, जो दाई study है, GS Foundation के लिए इतना लेट क्यों शुरुआत की, इतना लेट आपने सर क्यों किया, और बाकी coachings के क्या आप अलग कराएंगे, क्योंकि coaching तो बहुत सार का जवाब आपको पिछे ही दे दिया है, आपको याद होगा कि why have I started a bit late, तो इसलिए कि मैं काफी सोच समझ कि इसमें हाट डालना चाहता था, अब दूसरा सवाल यह है, दूसरा question यह है, यह सही है कि हमने September, October से अपना initiative, बलकि कहले तो आप पिछले June से ही मैंने initiative शुरू क बस आप batch start का एक date दे दीजिए और शुरू हो जाईए, लेकिन पिछले लगवग eight to nine months से हमारे जो R&D टीम है इसी तरह काम कर रहे है, थोड़ा मैं भी उनको परिशान करता हूँ, थोड़ा यह भी हम यह परिशान करते हैं, क्योंकि हम जो बताना चाहते हैं उसको समझने म लग जाता है, कई वार हम जो बताना चाहते हैं कान को प्रेशर ज्यादा पड़ता है, फिर भी यह काम करते हैं, आप जैसे मैं आपको अगर बताओं तो उधर देखे हमारा current का team है, इधर देखे जागरफी का team है, बैठा हुआ, तो ओ सब क्या है कि इस तरफ मीडिया का team ह है, और सब अपने अपने जगापर काम करना है, और हमारा जो matter है, उसका slogan और motto ही अलग है, कि तू भी ए थेंकिंग क्रियेचर, यहां पर हमारा study material उसी लाइन पर बनना है, जिस लाइन पर teacher को परहाना है, और mentor को उसी लाइन पर काम करना है, तो सभी को synchronize करने में, that is going to be a big challenge, अब जैसे कहा है कि यह tradition नहीं था, UPSC में, कि matter त्यार करने में कोई specific तरीका हो, लोग जैसे त्यासी एक के बाद दूसरे topic त्यार कर लेते, अब देखे हमारे पॉलिटी वाले हैं, आप हमारे पॉलिटी वाले team से मिलिए, तो कहां से शुरू करेंगे, international जैसे हम आपको बताते हैं, यह देखती रही हैं, जैसे शिवानी मैम है, उधर बैठी हुई, वो मतलब वो लिट करती रही हैं, और इधर अब प्रतीक हैं, यह लिट कर रहे हैं, तो इसमें क्या है कि अब जो team है, तो कैसी quality में किस topic के बाद कौन सा topic बनेगा, किस के बाद कौन सा topic बनेग तो एक एक matter बनने के बाद तीन तीन वा reject होता है, कर बाद हमाई team के लोग भी परिशान हो जाते हैं, बनने के बाद भी reject हो जाता है, क्योंकि फिर आपको reformulate करना पड़ता है, तो यह जैसे उधर geography में है मकरंद, मकरंद ने challenge accept किया, कि हमने कहा कि देखो geography में एक problem मैं देख फिजिकल जगरफी में, और economic और human geography बात ही नहीं होती है, तो हमें ऐसा matter चाहिए, जो physical, economic, human geography को link करते हुए, environmental geography से, जो बच्चों में understanding develop करे है, जगरफी को facts को बना रखा है, इतना बढ़िया subject हो, मकरंद has accepted the challenge, and is working on this line, the same happens in case of event, आप कर सकते हैं, हमारे जो current की है, हमने कहा बच्चों में थोड़ी सी तो understanding develop करें, topic इस तरह से बने, तो इस तरह से हमारी कोसिस है, कि हमारा matter मार्केट से अलग बने और हमारा विश्वास है, I am confident कि जब हमारा सारा कुछ बनकर तयार होगा, unpacked होगा, तो उसी तरह का होगा, तो सरी यही बज़े है, थोड़ा सा लेट सुर्गात करने की, हाँ, ओके, बिल्कुल, तो अगर आपको ऐसा लगता है, कि हम कोई और सबाल पूछना फूल गए हैं, तो आप जरूर लिख बेजिए, मिलते आप से किशी और वीडियो,